स्टूडेंट्स, आज मैं आपको आपकी टेंथ क्लास का चैप्टर सिक्स लाइफ प्रोसेस जैव प्रक्रिया में से एक टॉपिक न्यूट्रिशन समझाना चाहती हूँ। बेटा, न्यूट्रिशन होता क्या है, पोषण होता क्या है? आप सभी लोग भोजन करते हैं, पेड़ पौधे भी भोजन करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि इस भोजन का हमारी बॉडी के अंदर, शरीर के अंदर क्या होता है? तो जो भी प्रोसेस होता है, जो भी प्रक्रियाएँ होती है भोजन ग्रहण करने के बाद और ऊर्जा प्राप्त करने तक, यानी कि भोजन को ग्रहण करना, उसका पाचन करना, उसका अवशोषण करना, उसका स्वांगीकरण एसिमिलेशन करना, ये सभी प्रक्रियाएँ मिलकर के न्यूट्रिशन कहलाती है। क्या कहलाती है बेटा? न्यूट्रिशन, यानी कि पोषण से हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। अब पोषण यानी कि भोजन ग्रहण करना और उससे ऊर्जा लेना। अब जीव, जो भी पेड़ पौधे हैं, जो भी जीव जंतु हैं, वो भोजन कैसे प्राप्त करते हैं? देखो, आप सभी जानते हो, हम खाना खाते हैं, उससे हमें ऊर्जा मिलती है। लेकिन ये जो हम खाना खाते हैं, रोटी खाई, हमने दूध पिया, दही, ये कहाँ से प्राप्त होता है? तो आपका क्वेश्चन आंसर यही होगा बेटा कि वो हमें मैम जीवों से प्राप्त होता है या पेड़ पौधों से? बिल्कुल सही आंसर है। लेकिन अब आप सेकंड पोजीशन पर जाइए, पेड़ पौधे कहाँ से प्राप्त करते हैं? वो तो एक ही जगह खड़े रहते हैं, वो तो कहीं जाते भी नहीं है। तो आज मैं आपको यही बताऊँगी कि वो किस प्रकार अपना भोजन प्राप्त करते हैं। पेड़ पौधे बेटा स्वपोषी होते हैं, ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, वो अपना भोजन खुद बनाते हैं। उनको किसी पर, किसी भी दूसरे जीव पर भोजन के लिए डिपेंड होने की जरूरत नहीं होती। अब वो किस प्रकार से अपना भोजन बनाते हैं? उनको भोजन बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, जल चाहिए और सनलाइट, सूरज की रोशनी वो रात में नहीं बना सकते, वो केवल दिन में ही बना सकते हैं। और उनके पास क्लोरोफिल यानी कि हरा पिगमेंट, ग्रीन पिगमेंट होना चाहिए, हरा रंग जो क्लोरोफिल के कारण होता है। ये चार चीजें जरूर होनी चाहिए तभी वो भोजन बना सकते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, जल, सनलाइट और क्लोरोफिल। और फिर वो अपने भोजन में अपना जो पोषण करेंगे तो उसमें ग्लूकोज बनाएँगे और ऑक्सीजन। ऑक्सीजन हम सबको सांस के लिए, ब्रीथिंग के लिए जरूरत होती है, श्वसन के लिए, वो एटमॉस्फेयर में छोड़ देते हैं और उस भोजन को अपने जैविक क्रियाओं के लिए यूज करते हैं और बाकी बचे हुए को स्टार्च के रूप में इकट्ठा कर लेते हैं।
अब हरे पेड़ पौधे किस पार्ट के द्वारा अपने, क्योंकि पौधे के जड़, तना, पत्ती, फल, फूल कई प्रकार के अंग होते हैं, तो वो कौन से पार्ट से भोजन बनाते हैं? तो बेटा वो हरी पत्तियों से बनाते हैं। अब पत्तियों का जो है टीएस यानी कि ट्रांसवर्स सेक्शन मैं आपको समझा रही हूँ। इसकी जो अपर लेयर होती है पत्ती की, वो मोमी जैसी लगती है, आपने कभी देखा भी होगा, वो फिसलती है, वो चिकनी होती है, तो उस पर कोई भी छेद नहीं होते, यानी कि पर्णरंध्र नहीं होते। लेकिन जो लोअर सरफेस होती है उसमें पर्णरंध्र होते हैं, स्टोमेटा होते हैं। तो इन्हीं पर्णरंध्रों में से कार्बन डाइऑक्साइड एंटर कर जाती है और जड़ के द्वारा वाटर आ जाता है पत्तियों में ही। और ये इसमें टू टाइप्स की सेल्स होती है, कोशिकाएं होती हैं। अपर लेयर के पास तो पैलिसेड सेल्स यानी कि खंभाकार कोशिकाएं और लोअर लेयर के पास स्पंजी सेल्स होती हैं। इनमें क्लोरोप्लास्ट होता है और ये क्रिया प्रकाश संश्लेषण की इनके अंदर होती रहती है और भोजन बनता रहता है। और किस प्रकार से होता है देखिए, सबसे पहले सबसे पहले सनलाइट, क्लोरोफिल सनलाइट को ले लेते हैं और एक्टिव हो जाते हैं एकदम, काम करने के लिए तैयार। सौर ऊर्जा वो रासायनिक ऊर्जा में बदल जाती है और जो जल है, जो जड़ों के द्वारा आया हुआ था जड़, वो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में टूट जाता है। ऑक्सीजन पर्णरंध्रों के द्वारा बाहर निकल जाती है और हाइड्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा यूज कर ली जाती है। किसके द्वारा? कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा। तो फिर क्या बन जाएगा? ग्लूकोज। और इस क्रिया को अपचयन कहते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन का जुड़ना क्या कहलाता है? अपचयन। केमिस्ट्री में भी आपने पढ़ा होगा। तो इस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन हो जाता है और ऑक्सीजन जल में से निकल जाती है। जल क्योंकि टूट जाता है तो ऑक्सीजन जल में से ही निकलती है। तो बेटा आज मैंने आपको किसके बारे में पढ़ा दिया? ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन यानी कि स्वपोषी पौधे किस तरह से अपना भोजन बनाते हैं और बाकी हम सभी पेड़ पौधों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तो इस तरह से पोषण जो है जीवों में पूरा होता है। धन्यवाद बेटा।